डियर स्टूडेंट, कल के कंटिन्यूएशन में ही हम आगे का जो है स्पेसिमेन डिस्कस कर रहे हैं। कल हमने आपको डिस्कस किया था नास्टॉक और आज हम डिस्कस करेंगे क्लोरेला। क्लोरेला भी एक जो है ग्रीन एल्गा है और ये फ्रेश वाटर एल्गा जो है कहा जाता है। फ्रेश वाटर मतलब नदी में, तालाबों में, गड्ढों में, जहाँ भी मतलब ऐसा जगह है वहाँ पे ये पाया जाता है। और ये कॉलोनियल ना होकर के, ग्रुप में ना होकर के सॉलिटरी होता है। इंडिविजुअल सेल्स अलग अलग एक एक सेल्स जो है पाए जाते हैं। अगर हम जो है माइक्रोस्कोप में सेल को देखेंगे तो सेल्स जो है राउंडेड होता है या स्फेरिकल होता है या सब कभी-कभी इलिप्सॉइडल भी होता है। तो इस तरीके से और सेल में क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट का जो आप जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो वो कप शेप्ड स्ट्रक्चर दिखाई देता है और रिजर्व फूड मटेरियल जो है पायरोनाइड्स उसमें पाए जाते हैं। क्लोरेला के जो है सेल में जब आप देखेंगे तो जो है endoplasmic reticulum, mitochondria, Golgi body ये सब भी पाए जाते हैं। इसलिए यह एक यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, न कि प्रोकैरियोटिक। इससे पहले आपने नॉस्टॉक देखा था। नॉस्टॉक जो है यूकैरियोटिक अब न होकर के प्रोकैरियोटिक सेल के रूप में था। तो इस तरीके से आपने जो है कि सेल का स्ट्रक्चर भी देख लिया। अब उसके बाद क्लोरेला एक सिंपल जो है कि एल्गी है, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा और स्पेशलाइजेशन उस तरीके का चीज़ नहीं पाया जाता है। तो अब हम सीधे आएंगे रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन में हमने आपको पहले बताया था कि एल्गी जो है मोस्टली जो है वेजिटेटिव और ये सेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। लेकिन यहाँ पे जो है क्लोरेला में देखा गया है कि क्लोरे, क्लोरेला में जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता है, रिपोर्ट नहीं किया गया है। इसलिए जो है मेनली यह जो है ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। और ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमने आपको पहले जो है कि बताया था जनरल फीचर में कि इसमें जो है कई तरीके के जू स्पोर, एप्लानोस्पोर, ऑटोस्पोर और भी इंडोस्पोर, आक्जोस्पोर ये सब बनते हैं। तो यहाँ पे जो उस कैटेगरी में जो है आप देखेंगे क्लोरेला में तो ऑटोस्पोर्स बनते हैं। और इसमें जो है ऑटोस्पोर्स में जैसे जब फेवरेबल कंडीशन होता है, फूड वगैरह जो है सब कुछ जो है ऑप्टिमम जो है टेम्परेचर वगैरह मिलता है, तो एल्गा जो है कि अपने प्रोटोप्लाज्म को कई भागों में डिवाइड कर लेता है और प्रत्येक प्रोटोप्लाज्म जो है अपने चारों तरफ फिर एक जो है कि लेयर सेक्रेट कर लेता है जस्ट लाइक सेल वॉल, और फिर एक जो है कि अलग से जो है इंडिविजुअल के रूप में डेवलप हो जाता है। और ये ऑटोस्पोर्स इसलिए नाम दिया गया है कि जब ये जो है बाहर निकलते हैं या कह लीजिए जब मैच्योर होते हैं तो ये पेरेंट सेल से ज़रा सा भी डिफर नहीं होते हैं, एकदम सेम लगते हैं, इसलिए इसको हम जो है ऑटोस्पोर्स बोलते हैं। मैच्योरिटी पे जब, जब ये मैच्योर हो जाते हैं और फेवरेबल कंडीशन होता है, बाहर निकलना होता है, तो जो है कि पेरेंट सेल्स जो है कि बर्स्ट हो जाती है और फिर जो है कि चाहे उसमें से दस, बीस, पचास, सौ जितनी भी संख्या में जो है कि ऑटोस्पोर्स बने हुए हैं वो सब बाहर निकलते हैं। और बाहर निकलने के बाद जो है सुटेबल प्लेस पे पहुंच करके और फिर एक नई जो है कि कॉलोनी डेवलप करते हैं। तो इस तरीके से आपने जो है क्लोरेला का जो है कि देखा, क्लोरेला बहुत ही जो है सिंपल एल्गी है। अब अगर हम इसका जो है इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस देखेंगे क्लोरेला का, तो क्लोरेला का जो है कि बहुत ही जो है कि इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है, क्योंकि इसके सेल में वेट बाय वॉल्यूम जो है जो है फिफ्टी परसेंट प्रोटीन पाया जाता है, ट्वेंटी परसेंट लिपिड पाया जाता है, ट्वेंटी परसेंट जो कार्बोहाइड्रेट, उसके बाद टेन परसेंट में मिनरल साल्ट ये सब जो है कि पाए जाते हैं, विटामिन्स वगैरह। तो इसलिए जो है कि क्लोरेला का लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन किया जाता है और इसके जो है कि single cell S C P single cell protein के टैबलेट्स भी जो है मार्केट में मिलते हैं, जो कि आप जो है कि देखते हैं सेलिब्रिटी वगैरह अपने फिगर मेंटेन करने के लिए इसके जो है कि कैप्सूल को भी लेते हैं। तो इस तरीके से आपने देखा। और उसके बाद जो है कि इसके जो है दूसरा इम्पोर्टेंस जो है कि क्लोरेला का आपको और भी देखने को मिल जाएगा। जो है इस तरीके से ये जो है सीवेज डिस्पोजल डिस्पोजल प्लांट्स में एरेटिंग का काम करता है। वहाँ पे इसके जो है जो है स्पोर्स को डाल दिया जाता है और जहाँ पे जो है कि सीवेज टैंक्स वगैरह बने होते हैं और फिर ये जो है कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के फोटोसिंथेसिस करता है और ऑक्सीजन निकालता है। वो ऑक्सीजन उसी पानी में डिजॉल्व होता था और फिर जो है कि उस पानी की जो है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है अच्छा मतलब कि बी डी ओ अच्छा हो जाता है डिजॉल्व ऑक्सीजन। उसके बाद जो है क्लोरेला का जो है कि आपने जो है बाय ये जो है chlorella used in space, space के रूप में भी, स्पेस में भी इसका जो है कि यूज किया जाता है। स्पेस, स्पेस पीपल इसको लेकर के जाते हैं और वहाँ पे वो रेडी रेडीमेड जो है ऑक्सीजन जो है प्रोड्यूस करता है फोटोसिंथेसिस की क्रिया में। और जो है कि इससे जो है कि लार्ज नंबर ऑफ और भी जो एक्टिविटी और जो है कुछ जो है कि एंटीबायोटिक्स भी क्लोरे क्लोरेलिन एंटीबायोटिक्स भी बनाए जाते हैं। तो जो आजकल जो है कि इंडस्ट्री यूज के लिए जो है इसको या, या फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री भी इसको यूज करती है। तो इस तरीके से क्लोरेला का आपने जो है कि देख लिया लाइफ साइकिल वगैरह और उसका इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस। अब हम नेक्स्ट जो है कि स्पेसिमेन डिस्कस करेंगे क्लो बॉल बॉक्स। बॉल बॉक्स का हमने आपको क्लास में चार्ट भी दिखाया था कि बॉल बॉक्स जो है कि कैसे आपको दिखाई देता है। तो बॉल बॉक्स एक कॉलोनियल एल्गी है, मतलब ग्रुप में पाए जाने वाला एल्गी है और ये भी जो है कि क्लोरोफाई क्लास क्लोरोफाइसी को बिलोंग करता है। और इसके कॉलोनी जो आपका ग्रुप में आप देखेंगे जो है कि उस कॉलोनी में जो है नंबर जो है इंडिविजुअल नंबर जो है फिक्स होते हैं, 500 से साठ हज़ार एक, एक जो है कि बॉल लाइक स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं और वो बॉल लाइक स्ट्रक्चर को हम सिनोबिया बोलते हैं। सिनोबिया का मतलब होता है यदि अगर कोई ऑर्गेनिज्म ग्रुप में पाया जाता है और वो भी नंबर फिक्स हो, जैसे हमने आपको यहाँ बताया 500 से साठ हज़ार के बीच में जो है कि पाए जाते हैं, ये संख्या फिक्स है, इसलिए उसको हम सिनोबिया बोलते हैं। तो ये जो है कि सिनोबियल एल्गी है और जो है कि आप कॉलोनी को देखेंगे, बॉल लाइक स्ट्रक्चर सिनोबिया को देखेंगे तो सिनोबिया जो है फ्लैजिलेटेड होता है और उस फ्लैजिला के हेल्प से वो एक जगह से दूसरे जगह माइग्रेट करके जाता है। और उसके बाद नेक्स्ट जो है कि आप देखेंगे सेल स्ट्रक्चर, तो इसके जो है कि अगर बॉल बॉक्स के एक सेल को आप बाहर निकाल करके माइक्रोस्कोप में स्टडी करेंगे, देखेंगे तो उसका सेल जो है कि एग लाइक दिखाई देता है, जैसे अंडे के आकार का होता है, बीच में आपका न्यूक्लियस और भी माइटोकॉन्ड्रिया ये सब, क्योंकि यूकैरियोटिक है ये, तो इसमें भी सभी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं। क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट जो है कप शेप्ड होता है और ये दो से तीन जो है पायरिनॉइड जो है कि पर सेल से एक सेल में जो है पाए जाते हैं as a reserve food material के रूप में। तो आपने सेल देख लिया और ये जो है कि इसका स्ट्रक्चर। अब नेक्स्ट जो है कि अब जब कॉलोनी आप देखेंगे तो कॉलोनी में तीन तरह चार तरीके की सेल्स होती हैं। वेजिटेटिव सेल्स जो कि फ्लैजिलेटेड होंगी और जो है कि फूड फॉर्मेशन का काम करती हैं और लोकोमोशन का काम करती है। एसेक्सुअल सेल्स जो कि जो है डॉटर कॉलोनी प्रोड्यूस करती हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। तीसरा male sexual cells producing antherozoids जो कि एंथेरोजोइड्स स्पर्म प्रोड्यूस करती हैं। और चौथा होता है female sexual cells producing egg, जिसको कि हम कलेक्टिवली सभी को गोनिडिया नाम से जानते हैं। तो ये गोनिडिया जो है कि रिप्रोडक्टिव सेल्स के उसमें आती है, चाहे वो जो है कि एंथेरोजोइड्स का प्रोडक्शन करें, चाहे एग का प्रोडक्शन करें, चाहे जो है डॉटर कॉलोनी का प्रोडक्शन करें। और जो है कि आ, बाकी सेल्स जो आपको होती हैं वेजिटेटिव सेल्स होती हैं, जिनका मेन काम होता है जो है फूड फॉर्मेशन और जो है सिनोबिया को एक जगह से दूसरे जगह लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। एल्गी में भी हम देखेंगे तो एल्गी का भी रिप्रोडक्शन जो है कि मेनली जो है vegetative asexual and sexual reproduction के तरह होता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में आपने पहले ही पढ़ा था, जनरली जो है फ्रेगमेंटेशन हो जाए या जो है पेरेंट सेल्स की किसी तरीके से एक्सीडेंटली जो है ब्रेक कर जाए, तब जो है कि प्रत्येक भाग फिर से एक नई कॉलोनी बना लेता है। नेक्स्ट आते हैं हम जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। देखो जो है बॉल बॉक्स की जो कॉलोनी का अगर आप कोई पूछता है कि एंटीरियर और पोस्टीरियर भाग कैसे है, तो आप रिप्रोडक्टिव सेल्स को देख करके बता सकते हैं कि ये पोस्टीरियर भाग है और ये एंटीरियर भाग है। हमेशा जो है रिप्रोडक्टिव सेल्स पोस्टीरियर भाग में जो है कि डेवलप होते हैं या प्रेजेंट होते हैं, एंटीरियर भाग में नहीं होते हैं, क्योंकि ये बॉल लाइक स्ट्रक्चर है, इसलिए कभी भी उसका फेस जो है कि इधर से उधर चेंज होता रहता है, तो आपको जो है कि रिकॉग्नाइज करने में कि इंटीरियर कौन सा पोस्टीरियर कौन सा दिक्कत होती है। लेकिन अगर आपने एक चीज़ ध्यान रखा हुआ है कि रिप्रोडक्टिव सेल्स जो है जिस एरिया में होते हैं उसको हम पोस्टीरियर बोलते हैं, तो आप आसानी से जो है कि सिनोबिया के भाग को जो है पहचान सकते हैं, इंटीरियर और पोस्टेरियर। अब उसके बाद एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमने आपको बताया कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो कुछ वेजिटेटिव सेल्स जो है पोस्टेरियर भाग में माइग्रेट करके और साइज में बड़ी हो जाती हैं, अपने फ्लैजेला को लॉस कर देती हैं और उसके बाद जो है कि रिप्रोडक्शन के अंतर्गत एंट्री कर जाती हैं। और इसमें जो है रिप्रोडक्शन के अंतर्गत में क्या प्रोसेस होता है कि सबसे पहले जो है साइटोप्लाज्म जो है दो भाग में पहले डिवाइड होता है और फिर उसके बाद दोनों भाग में दोनों सेल्स फिर से डिवाइड करती हैं, चार बनाती हैं, फिर चारों फिर पुनः डिवाइड करेंगे, आठ बनाएँगे। और एट सेल्ड स्टेज पे जो है कि जब आप देखेंगे तो इसमें जो है ऊपरी भाग में कुछ पोर्स लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको प्लेकिया स्टेज के नाम से भी जानते हैं, प्लेकिया स्टेज, प्लेट लाइक। और उसके बाद जो है कि ये पोर्स जो होता है उसको फियोलोपोर्स के नाम से भी जानते हैं क्योंकि यहीं से ओपनिंग होती है और वन बाई वन जो है कि बाहर निकलते हैं। इसके बाद फिर से जो है कि ये एट सेल से सिक्सटीन, सिक्सटीन से thirty two, thirty three to sixty four में डिवाइड करता है। और फिर जो है कि जो है डाटर सेल्स में जो है कि इन डाटर कॉलोनियों का इन्वर्जन हो जाता है। इन्वर्जन का मतलब ये है कि पहले फियोलोपोर्स जो पोर लाइक स्ट्रक्चर होता है वो अपर भाग में होता है, लेकिन बाद में इन्वर्जन करके यह जो है कि <coughs> लोअर पोर्शन में जो है मूव कर जाता है। जब तो इसको हम बोलते हैं इन्वर्जन। इस तरीके से जो है पूरा जो है डिवीजन कंप्लीट हो जाता है और डाटर कॉलोनी डाटर जो है सेल्स बन जाती हैं और एक जो है कि थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर से वो जो है अरेंज होकर के एक फैशन में जो है प्रेजेंट होती हैं। जैसे ही जो है मैच्योर होती हैं फिर ये बाहर निकल करके एक नई सिनोबिया को जन्म देती हैं या बनाती हैं। उसके बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट जो है आपको जो है रिप्रोडक्शन जो होता है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपको हमने पहले बताया था जो है कि इसमें दो तरह के गैमीट्स की ज़रूरत होती है, एक जो है कि मेल गैमीट और दूसरा फीमेल गैमीट्स। मेल गैमीट को मेल स्पर्म भी बोलते हैं, फीमेल गैमीट को एग के नाम से भी जानते हैं। यह जो है वॉल्वॉक्स जो है मोनोसियस भी होता है और डायोसियस भी होता है। सेम जो है कि कॉलोनी के ही स्पर्म और एग जो है फ्यूज कर जाते हैं और कभी-कभी जो है कि डिफरेंट भी फ्यूज करके बनाते हैं। तो इस तरीके से जो है एंथ्रीडियम से एंथ्रे एंथ्रेजोइड्स निकलता है, एंथ्रेजोइड्स बाइफ्लैजिलेट होता है और इलांगेटेड जो है स्ट्रक्चर के रूप में, और जो है एग सेल्स जो है राउंडेड होता है और वो जो है कि डाटा सिनोबिया जो है कि ये आपका कह लीजिए गोनिडिया के अंदर ही प्रेजेंट होते हैं। और जैसे ही जो है एंथ्रेजोइड्स मैच्योर होता है बाहर निकलता है और जो है उगोनिया के द्वारा एक जो है कि केमिकल सेक्रेट किया जाता है, जिस केमिकल के रिस्पांस से वह जो है वो गोनिडियम के तरफ अट्रैक्ट होकर के और फाइनली जाकर फ्यूज करता है। फ्यूज करने के बाद जाइगोट बनता है और जाइगोट फिर बाद में कुछ समय रेस्टिंग पीरियड में होता है। रेस्टिंग पीरियड के बाद वो फिर से जर्मिनेट करता है और जर्मिनेशन के बाद जो है, और इसमें जो है कि जब जर्मिनेशन करता है तो डिवीजन जो है मियासिस डिवीजन होता है, ना कि माइटोसिस, क्योंकि मियासिस डिवीजन क्योंकि जो पेरेंट प्लांट्स होता है वो हैप्लाइड होता है, इसलिए जो है यहाँ पे मियासिस डिवीजन होना मस्ट है। बिना मियासिस के अगर डिवाइड माइटोसिस करता है तो एबनॉर्मेलिटी माना जाएगा। और इस तरीके से फिर जो है कि वो जर्म स्पोर्स बनाता है और वो स्पोर्स फिर डिफरेंट प्लेस पे जा कर के एक नई जो है वॉलवॉक्स की सिनोविया या कॉलोनी डेवलप करते हैं। तो इस तरीके से आपने जो है एक तो क्लोरेला का देख लिया, सेल का स्ट्रक्चर और उसके रिप्रोडक्शन, और दूसरा आपने बॉल बॉक्स का देख लिया, बॉल बॉक्स में क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, किस तरीके का सेल्स होते हैं, कॉलोनी कैसी है, सिनोविया किसे बोलते हैं, ये सब चीज़ें। फिर रिप्रोडक्शन में आपने देख लिया कि उसमें वेजिटेटिव या सेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है। तो आज जो है कि यहीं तक होगा, उसके बाद नेक्स्ट आपको जो है नेक्स्ट क्लास में डिस्कस किया जाएगा। Thank you.